Hey guys, welcome back. तो हम पढ़ रहे थे अपने C course को, तो अपनी playlist को वापस चालू कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लास्ट वीडियो में बात कर ली थी नेस्टेड do while loop के बारे में। आज एक छोटा सा प्रोग्राम बनाएंगे। आप पैटर्न समझते हैं? पैटर्न नहीं समझते तो इस वीडियो के बाद थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। देखो, मैं आपको प्रो लेवल पर नहीं लेकर जाऊंगा, छोटी छोटी basic चीज़ों की मदद से आपको बड़ी बड़ी चीज़ें सिखानी है। तो एक छोटा सा प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रोग्राम बनाते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे क्या करना है, ठीक है ना। तो उसके लिए सबसे पहले अपने turbo C plus plus को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर ये हमारा प्रैक्टिस प्रोग्राम और ट्यूटोरियल है ट्वेंटी, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। हमें हमें यहाँ पर एक पर्टिकुलर आउटपुट लेकर आना है। अब ये कैसे लेकर आएंगे वो देख लेते हैं। आ, पहले कमेंट लगा देते हैं, मल्टी लाइन कमेंट, ताकि मैं आपको बता सकूं कि हमें आउटपुट क्या चाहिए। पहले आउटपुट पता हो तो उसके हिसाब से प्रोग्राम बनाना ईजी हो जाता है, ठीक है। अभी तक हमने क्या बनाया, कुछ नंबर्स को, पर्टिकुलर प्रोग्राम को हमने रिपीट किया है, जैसे कि वन टू थ्री फोर इस टाइप से, जो लास्ट वीडियो में हमने किया था one two three four one two three four, ठीक है। अब एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हम प्रिंट करेंगे five times star five times, ठीक है, ठीक। अब इसी फाइव टाइम्स स्टार वाले चीज को हम पांच बार करेंगे या चार बार कर लेते हैं, कितनी बार आप चाहें, चार बार, फोर टाइम्स इसे यहाँ पर रिपीट करेंगे। थोड़ा समझो, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है ना तो आप प्रोग्राम बहुत इजी बना लोगे, आपको रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं करा रहा हूँ वैसे वैसे प्रोग्राम बनाते रहिए, आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ आएंगी। यहाँ पर थोड़ा सा समझो, हम क्या बनाने वाले हैं, दो लूप्स यूज करेंगे, नेस्टेड फॉर लूप यूज करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमें बनाना है ये, ठीक। यहाँ पर एक लूप चलाएंगे जिसके थ्रू हम फाइव टाइम्स स्टार प्रिंट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम प्रिंट एफ में नेक्स्ट लाइन के, के पर जाएंगे इसके तुरंत बाद, और ऐसे ही सेम फिर हमारा जो ये सॉरी सॉरी मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़, ये जो चीज़ है ना, ये हमें कितनी बार करनी है, यही सेम चीज़ हमें यहाँ पर करनी है। वन टाइम हो गया, ये टू टाइम हो गया, ये थ्री टाइम हो गया और यही फोर टाइम हो गया। यही चीज सेम चीज़ हमें फोर टाइम करनी है। तो यहाँ पर भी प्रिंट एफ, ये कमेंट है, मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर और यही सेम चीज़ यहाँ पर, मैं कॉपी पेस्ट ना करके बस ऐसे ही कर दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ हमें कितनी बार रिपीट करनी है, फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर सबसे पहले चलो छोड़ो एग्जाम्पल एग्जाम्पल छोड़ो करके देखते हैं सीधे, ठीक है। फर्स्ट टारगेट क्या लेते हैं, हमारा फर्स्ट टारगेट क्या लेंगे हम, यहाँ पर इसे बैक स्पेस दबा देते हैं ताकि हम आपको फर्स्ट टारगेट बता सकें। हमारा फर्स्ट टारगेट है ये, या फिर इसे भी छोड़ो, केवल इतना हमारा फाइव स्टार प्रिंट हो, सिर्फ इतना टारगेट है। कैसे करेंगे, बहुत ईजी है, अगर कर रहे हो तो मेरे साथ कर लो, वरना करते हैं। चलो एक सेकेंड, हाँ ठीक है, स्टार्ट करता हूँ। प्रिंट एफ, प्रिंट एफ क्या, यहाँ पर सीधे आप फॉर लूप के अंदर चले जाइए। फोर इंटीजर टाइप में आई और आई की वैल्यू इनिशियलाइज कर दीजिए वन से। आप कुछ और भी कर सकते हैं बट फिलहाल ए की वैल्यू रखिए ताकि कंफ्यूजन ना बने, ठीक है। और आई की वैल्यू को हमें कितनी बार करना है, मतलब हमें कितनी बार आगे जाना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच टाइम, मतलब five times. I less than equal to five कर सकते हैं या फिर लेस देन सिक्स कर सकते हैं। आई होप आपको समझ आ रहा है क्योंकि इक्वल टू हट गया, अगर इक्वल टू लगाएंगे तो फाइव कर देंगे। हम फाइव क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर फाइव स्टार्स लिए हैं। अगर हम यहाँ पर से एक स्टार हटा देंगे तो ये फोर टाइम्स हो जाएगा, बट हम यहाँ फाइव ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। पैटर्न हमारे ऊपर होता है, हमें कैसा करना है कैसा नहीं, ठीक है। आ, अब हमें हर बार आई की एक वैल्यू बढ़ानी है। आई की वैल्यू हमारी वन, स्टार्ट में वन होगी, मतलब कितनी आई प्रिंट हो गई, वन, एक आई प्रिंट, एक स्टार प्रिंट हो गया, दूसरा स्टार प्रिंट हो गया, तीसरा स्टार प्रिंट हो गया, चौथा स्टार प्रिंट हो गया, फाइव, पांचवा स्टार प्रिंट हो गया। जैसे ही आई की वैल्यू फाइव हो जाए उसके बाद रुक जाना, एक नई लाइन में जाना है, ठीक। अब इसी काम को हम कर लेते हैं यहाँ पर प्रिंट एफ स्टार और एक स्पेस दे देते हैं, ठीक है। यही करना था, पहले स्टार्ट कर लेते हैं। रन किया, दो एरर्स हैं, एक सेकंड क्या एरर आया, स्टेटमेंट मिसिंग, सॉरी। अब रन करते हैं तो ये रन हो गया। तो इतना काम तो हमारा हो गया। अब देखो ये कर्सर जस्ट आगे ब्लिंक कर रहा है, जस्ट आगे, बट हमें कहाँ ब्लिंक कराना है इसे, इसके नीचे, इसके नीचे। बट उससे भी पहले ये हमारा एक पर्टिकुलर कोड है, ये, ये पूरा हमें इसी काम को, इसी काम को कितनी बार करना है। जैसे हमारा लूप हो जाए, एक बार जब हमारा लूप हो गया, मतलब एक बार हमारे सारे स्टार प्रिंट हो गए, उसके बाद मतलब ये जो ब्रैकेट है ना, ये ब्रैकेट इसके बाहर आने के बाद हम क्या करेंगे, प्रिंट एफ नेक्स्ट लाइन में भेज देंगे। तो इसे रन करेंगे तो देखो ये कहाँ आ गया, अब कर्सर नेक्स्ट लाइन में आ गया, नेक्स्ट लाइन में ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। अब ये नेक्स्ट लाइन से वहीं से प्रिंट करेगा जो भी कुछ प्रिंट करेगा, ठीक है। हमें क्या प्रिंट कराना है, वापस से हमें इसी चीज को प्रिंट कराना है और कितनी बार रिपीट करना है, चाहे तो फोर टाइम्स चाहे तो फाइव टाइम्स। चलो फोर टाइम्स कर लेते हैं, ठीक है। उसी तरह सेम, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेता हूँ, या आप टू एक्स में कर लीजिए इसे, ठीक है। ये पैटर्न आने वाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ कितने, ये हमारा आई ये हो गया। अब एक और लूप लेंगे जिसकी वैल्यू हम लेंगे जे, और उस जे की वैल्यू को हम लेस देन रखेंगे कॉलम्स, ये रो हो गया, कॉलम हो गया, ठीक है, रो हो गया, मतलब एक रो में हमारी ए रो हो गई हमारी आई, और कॉलम हो गया हमारा क्या, जितने भी उसके अंदर हैं, मतलब कितनी लाइंस हैं। ठीक है, चलो अब यहां पर एक और लूप ले लेंगे, फॉर इंटी टाइप में j equal to one, j less than equal to, यहां पर हम इस कॉलम को कितना लें, कॉलम छोड़िए, नॉर्मल लैंग्वेज में बात करते हैं, कंफ्यूज मत होइए। हमें यही वाली लूप कितनी बार चलानी है, वन टाइम ये है, टू टाइम, थ्री टाइम और ये फोर टाइम। तो लेस देन इक्वल टू फोर या फिर लेस देन फाइव, आप कुछ भी कर सकते हैं। और जे की वैल्यू प्लस कर दीजिए हर बार, और ये यहां से स्टार्ट होगा और कहां तक जाएगा, ये जो नेक्स्ट लाइन पे भेज रहा है ना, इससे पहले तक जाएगा, क्योंकि हमें ये सारी चीजें रिपीट करानी है। टैब टैब और ये टैब, यहाँ भी हमने दे दिया टैब, जिससे बस थोड़ा सा अच्छा लगे और कुछ नहीं। जैसे इसे रन करेंगे तो ये तो हमारा क्या दे रहा था, स्टार्स, और इसी काम को हमने चार बार कर दिया तो ये एक हमारा रो टाइप की बन जाएगी, एक टेबल टाइप की बन जाएगी। ठीक है, तो मस्त लग रहा है, जो आउटपुट हमें चाहिए था वो मिल गया। अब हम आपको कुछ नया सिखाते हैं इसमें, इतना समझ आया। अब हम क्या करेंगे, हर बार एक स्टार कम कर देते हैं, हर बार एक स्टार कम कर देते हैं, कम कर दिया, कम कर दिया। ठीक है, चाहे तो आप यहाँ पर एक कर दीजिए, एक और लगा दीजिए। तो ये इसी चीज को हम बोल देते हैं पैटर्न, पैटर्न। ठीक है, यहाँ पर इस पैटर्न को किस तरह बनाएंगे, अगर आप रटेंगे तो आपको ज्यादा दिन तक ध्यान नहीं रहेगा, कॉन्सेप्ट समझ लीजिए आपको हमेशा ध्यान रहेगा। ठीक है, सबसे पहला काम हमने क्या किया, यहाँ पर हमने फाइव स्टार्स को प्रिंट किया। ठीक, बट यहाँ पर एक चीज देखिए, यहाँ पर फाइव स्टार है, उसके बाद फोर है, उसके बाद थ्री है, उसके बाद टू है, उसके बाद वन है। बट कोई जो चीज है जो यहां पर इसे कंट्रोल कर रही है। ठीक, यहां पर ये फाइव किसकी वजह से दे रहा था, यहां पर ये फाइव किसकी वजह से दे रहा है, क्योंकि यहां लेस देन इक्वल टू फाइव है। तो यहां पर इसका मतलब कोई तो वैल्यू है, कोई तो वेरिएबल है जो इसकी, जिसकी वैल्यू वेरी कर रही है कहां से कहां तक, जिसकी वैल्यू वेरी कर रही है स्टार्ट में, जिसकी वैल्यू है फाइव, फिर फोर हो गई, फिर थ्री हो गई, फिर टू हो गई, फिर वन हो गई। ठीक है, ऐसी कौन सी वैल्यू हो सकती है जो फाइव फोर थ्री टू वन जाए, बताओ ऐसी कौन सी वैल्यू हो सकती है? इसका मतलब कोई वैल्यू है जो लगातार कम हो रही है, बट हमारे पास यहाँ पर ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जो लगातार कम हो रही है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर एक वेरिएबल है, हमें एक ऐसा वेरिएबल चाहिए जिसकी वैल्यू हर लूप के साथ एक बार एक एक कम हो जाए, हर लूप के साथ एक एक कम हो जाए, और लूप के पूरे इस ये पूरा एक लूप की तरह ट्रीट हो रहा है। ये रहा, ये रहा, मैं आपको दिखा दूं, एक्चुअली मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ, बस बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये एक लूप है, ये एक लूप है, ये एक लूप है और ये एक लूप है, उसी तरह ये एक लूप है, ठीक है। हम इसे पहले भी एक सेपरेट लूप की तरह ट्रीट कर रहे थे, जो बाहर वाला लूप है ये वही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये बाहर वाला लूप है जिसकी वैल्यू चेंज हो रही है लगातार, बट यहाँ पर ये वैल्यू चेंज हो रही है five four three two one से, ठीक है। अगर हम इसे क्या करें, अगर हम इसे कर दें लेस देन इक्वल टू की जगह ग्रेटर देन इक्वल टू कहाँ तक, वन तक, और जे की वैल्यू हर बार कर दें माइनस, और यहां पर एक वेरिएबल से हम इसे चेंज कर दें जे के साथ, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या हो गया, एक सेकंड, इसे यहां पर कहां पर सेट करना है, सबसे हाईएस्ट वैल्यू इसकी कितनी होगी, फाइव, ठीक। अब रन करो, जादू जादू नहीं, मैं बताता हूं क्या हुआ यहां पर। देखो थोड़ा समझने वाली चीज है, आपको समझ आ जाएगा, बस थोड़ा सा समझो, थोड़ा सा समझना है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। यहां क्या हुआ, जे की वैल्यू स्टार्ट में कितनी है, फाइव, उसके बाद कितनी हो गई फोर, उसके बाद कितनी हो गई कम होकर थ्री, उसके बाद कितनी हो गई कम होकर टू, उसके बाद कितनी हो गई कम होकर वन। ये लूप हर बार चल रहा है, बट जैसे ही वन होगा, जैसे ही वन होगा कंपेयर होगा, उसके बाद ये जाएगा, फिर लूप की वन वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। जैसे ही जीरो होगी ये यहां पर इसे कंपेयर करेगा, क्या जीरो वन से ग्रेटर है, नहीं, तो ये आ जाएगा लूप के बाहर। प्रिंट एफ, प्रिंट एफ, और यहां पर हम लिख सकते हैं out of the loop at j equal to percentage d comma j. यहां पर हमें जे की वैल्यू देखने को मिल जाएगी, चाहो तो मैं आपको दिखा देता हूं। एरर, एक सेकंड, स्टेटमेंट मिसिंग, यहाँ सेमीकोलन लगा देता हूं, आप मत भूलना सेमीकोलन कहीं पर भी लगाना, लगा दिया, ठीक है। तो जे की वैल्यू क्या है, जीरो। समझ गए किस तरह काम कर रहा है, जो मैंने बताया वही। देखो अभी तक क्या था, इसकी वैल्यू हमने यहां पर कांस्टेंट रखी फाइव, यहां पर कांस्टेंट थी जिसकी वजह से हमारे पास हर बार यहां भी फाइव स्टार्स थे, यहां भी फाइव स्टार्स थे, यहां भी फाइव स्टार्स थे, यहां भी और यहां भी, हर जगह फाइव फाइव स्टार्स थे। बट हमें क्या हुआ, हमें एक बार फाइव करना था, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन, ठीक है, फाइव फोर थ्री टू वन।
Five four three two one ऐसा करना था। तो इसका मतलब ये जो कांस्टेंट वैल्यू थी ये चेंज हो गई वेरिएबल से, ठीक। तो वेरिएबल से चेंज हो गई, जिसका मतलब इसकी वैल्यू वेरी कर रही है। तो हमने क्या करा, ज्यादा से कम की तरफ चले गए। यहाँ पर स्टार किस किधर से किधर जा रहे हैं, ज्यादा से कम की तरफ, ज्यादा से कम की तरफ जा रहे हैं। तो हमने यहाँ पर j की वैल्यू फाइव रख दी और उसे ग्रेटर देन वन कर दिया, ग्रेटर देन इक्वल टू, और j की वैल्यू हम माइनस कर दी। जैसे ये करा फाइव फोर थ्री टू वन, और हमने इसी j की वैल्यू को यहाँ पर हमने यूज कर लिया, इसे यहाँ कंपेयर कर कर, तो ये इस तरह काम कर जाएगा। I hope आपको समझ आ जाएगा, एक बार चला देना, ठीक है। इसके साथ मैं एक नेक्स्ट प्रोग्राम बना लेता हूँ जिससे कि आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो जाए। अभी हमने क्या करा, ज़्यादा से कम करा, बट अब हम कम से ज़्यादा कर देते हैं एक बार। कम से ज़्यादा, कम से ज़्यादा का मतलब दिखा देता हूँ मैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये पैटर्न है। इसमें बस क्या हो रहा है, इसमें देखो क्या हो रहा है, फर्स्ट टाइम पर जो हमारा आई वाला लूप है वो कितनी बार चल रहा है, वन टाइम। उसके बाद आई वाला लूप टू टाइम, उसके बाद आई वाला लूप थ्री टाइम, उसके बाद आई वाला लूप फोर टाइम, उसके बाद आई वाला लूप कितनी बार चल रहा है, फाइव टाइम, ठीक है। बट हमें यहाँ पर एक वेरिएबल की जरूरत पड़ रही है, वेरिएबल की जरूरत पड़ी जो है आई, जो है हमारा वन, उसके बाद फिर टू, उसके बाद फिर थ्री, उसके बाद फिर फोर, उसके बाद फिर फाइव। तो यहाँ पर आई की वैल्यू वेरी कर रही है वन से लेके फाइव तक, ठीक है, वन से लेके फाइव तक। तो मैं इस प्रोग्राम को दोबारा हटा देता हूँ, दोबारा बनाऊंगा ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो बिना किसी दिक्कत के। इसे नोट कर लेना, ठीक है। चलते हैं, ठीक है। For int i equal to, i की वैल्यू क्या हो रही है, फिर से कम से ज्यादा हो रही है, ठीक है। I equal to हमने यहाँ क्या कर दिया, one, i is less than equal to, अभी हम यहाँ पर फाइव ही रहने देते हैं, चेंज कर देंगे, अभी रुक जाइए, आई प्लस प्लस, क्योंकि ये आई वाला लूप चल रहा है, अंदर वाला, अंदर वाला लूप जिसकी वैल्यू वेरी कर रही है। तो यहाँ फाइव की जगह कुछ और आएगा, बट वो हमें हमारे पास है ही नहीं, वो लूप हमारा बाहर वाला है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया अब, प्रिंट एफ स्टार और स्पेस, ठीक है। और जैसे ही इस लूप के बाहर जाएगा हमारी पूरी लाइन प्रिंट हो गई। अब जैसे ही लाइन प्रिंट हो जाएगी हमें क्या करना है, प्रिंट एफ ये हमें नेक्स्ट लाइन में भेज देना। रन किया, हो गया, ठीक है। बट हमें यहाँ पर कितना चाहिए, एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पांच। इस चीज को आप ध्यान रखना, ठीक है। उधर अंदर ऊपर वाला लूप चलाते हैं, for int j equal to one, j less than equal to five, मैं भी चेंज कर दूंगा, रुक जाओ, जे प्लस प्लस, सेम है, वही फाइव बाय फाइव की जो मैट्रिक्स हम बना रहे थे वही है, ठीक। इसे आप टैब दे देते हैं, टैब टैब टैब, ठीक, रन करते हैं, ठीक है। और इसके बाद में ये नेक्स्ट लाइन असल में यहाँ नहीं, यहाँ आएगा बाद, न्यू लाइन के बाद में, ठीक है, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पैटर्न बना देते हैं। पैटर्न बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास एक, हमें एक वेरिएबल चाहिए जिसकी वैल्यू अंदर वाले लूप के बाद में जिसकी वैल्यू क्या हो, वन टू थ्री फोर फाइव। ऐसी कौन सी वैल्यू है जो पूरे time one two three four five है, हमें ये पता करना है। पहले हमें एक लूप, एक वैल्यू चाहिए जिसकी value one two three four five हो, जिससे हम यहाँ से कंपेयर करा सकें। तो जे की वैल्यू प्रिंट करा देते हैं आपको ताकि समझ आए मैं क्या कह रहा हूँ। यहाँ हम स्टार की जगह वैल्यू प्रिंट कराते हैं जे की, थोड़ा समझाने के लिए। Print F percentage D comma J, J की वैल्यू प्रिंट कराते हैं। तो देखो स्टार यहाँ पर हमारे पास जे की वैल्यू पहले लूप के अंदर है वन, उसके बाद टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, और हमें यही चाहिए था। तो हम यहाँ क्या करेंगे, लेस देन इक्वल टू हम कर देंगे जे, जिससे कि क्या होगा, फर्स्ट टाइम पर ये जब चलेगा तो यहाँ पर कंपैरिजन होगा वन के साथ, तो हमारे जो स्ट्रेट लाइन वाला जो लूप है अंदर वाला वो one time one star print करेगा। उसके बाद नेक्स्ट टाइम पर जब जे की वैल्यू टू हो जाएगी तो वो टू स्टार प्रिंट करेगा। उसके बाद नेक्स्ट लूप में जब जे की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो वो थ्री स्टार्स प्रिंट करेगा, एंड सो ऑन। यहाँ पर अब इसे हटाकर मैं यहाँ कर दूं क्या, star space and done. I hope कि आपको तीनों तरीके के पैटर्न समझ आए होंगे। मैंने बहुत सिंपल तरीके से समझाया है, पता है अलग अलग टीचर्स के अलग अलग मेथड्स हो सकते हैं, बट मैंने जितनी इजी लैंग्वेज हो सके उतना इजी लैंग्वेज समझ समझाया है। patterns में टाइम लगता है इसलिए पूरा टाइम लेकर समझाया है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बट अभी जब तक आप इन वीडियोस को देख लेना ताकि ज़्यादा अच्छे से समझ आए। बाय।